हाई वरिवन नमस्ते अर्चनाराठो चैनल में आपका स्वागत है उमीद है आप सब ठीक होंगे सेफ होंगे और मज़े में होंगे तो आज हम बनाने वाले हैं बेसन की पापड़ी यह जो बेसन की पापड़ी मैंने बना के रेडी की है इसके लिए हमने जहरे का इस्तिमाल नहीं किया है यानि कि बिना जहरे की बेसन पापड़ी हमने बना के रेडी की है हर किसी के घर में जहरा नहीं होता तो चलिए आज हम बिना जहरे की बेसन की पापड़ी बना के रेडी करेंगे तो यहां पर मैंने चन्नी में एक बेसन का आटा लिया है बेसन के आटे को पहल रट्रेडी होती है तो नमक डाल दिया है अब हम डालेंगे आता चमाच तेल णा लान के यांद के解़ दोर्ट थोड़ा तोड़ा पानी डालेंगे, तब हमें बहुत ही आटा जो है चिपचिपा हो जाता है लेकिन हमें इसी तरीके से गुदना है इसके अंदर गुटलिया बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए तो आटा हमने इस तरीके से लगा लिया है पतला आटा और इस तरीके का साचा मिलता है मार्केट में तो ऐसा वाला स साचा तो होता है और ऐसी वाली प्लेट उसमें रहती है यानि कि गोल गोल नहीं दो टाइसे वाली जो लाइन्स होती है वैसी वाली प्लेट हम इस्तमाल करकर आज पेजन की पापड़ी बना के रेडि करेंगे हर किसी के कहर अब मैंने साचे को अंदर की साइट से ओल लगा लिया है और अब हम जो आटा है उसको हाथों से इस साचे में डाल देंगे लेकिन हातों पर थोड़ा सा ओईल जरूर लगाएगा ताकि यह जो आटा है यह चिपकेना तो इस तरीके से साचे में आटा भर देंगे तो इसकी जो कंसिस्टनसी है इसी तरीके के होनी चाहिए अगर बहुत ज़्यादा गाड़ा भी आटा बनाओगे तो भी आपको पापड़ी बनाती टाइम दिक्कत आ सकती है अगर बहुत ज़्यादा पतला आटा बनाओगे तो भी आपको आपकी जो पापड़ी होती है वह बहुत ज़्यादा मोटी बन जाती है तो यहाँ पे हमने साचे को भर दिया है अच्छे से और अब हम साचे के उपर का जो पार्ट है वह इस पे रखके यह साचा और आटा पापड़ी बनने के लिए रेडी है तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कड़ाई में लगभग 250 ग्राम ओईल लिया था ओईल अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसमें इस तरीके से पापड़ी का जो सेफ होता है कोई भी होता है तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको इसी सेफ में पापड़ी बनानी है कैसे भी आप इसमें ओईल में पापड़ी छोड़ सकते हो और बाद में तो हमें इसको तोड़ ही देना है तो यहाँ पे एक साइड से जो पापड़ी है और उसके पाद इस पापड़ी को हम निकाल लेंगे टीशू पेपर पे तो चलिए आप यहां पे देख सकते हो इसका जो कलर है बस इतना ही हमें इसको फ्राय करना है बहुत जदा अगर आप इसको फ्राय करोगे तो यह जो पापड़ी है वो कड़वी बन जाती है तो चलिए और यहां पे मैंने प्लेट में टीशू पेपर रख दिया है और उस पे पापड़ी निकाल दी है दूसरी भी बैच हम डाल देंगे लेकिन यहां पे कोई भी सेप देने की ज़रुरत बिलकुल नहीं है कौन से भी सेप में आप इसको टेडा मेडा छोड़ सकते हो और यह ज अब दिवाली में मीठा नहीं खा सकते तो उनके लिए यह रेसिपी परफेक्ट है तो आप इस तरीके से पापड़ी बना सकते हो तो यहां पे दूसरी बैच भी हमने फ्राय करके रख दी है इसको भी निकाल लेंगे टीशू पेपर पे और सारी पापड़ी हमारी फ्राय ह अपते सब्सक्राइब करें लिएक तोड़ा referee एक न सब्सक्राइब एक कषता है नमक हलका सा मिक्स करेंगे, इस तरीके से और पापड़ी के उपर डाल देंगे पापड़ी के साथ यह हरी मिल्ची और करी पत्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो यह हमारी पापड़ी बनके रेडि है उमीध है आपको रेसेपी पसंद आए होगी कि रेटीपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा और चामनों को भी शीप्षेप चामनल को अगर सब्सक्राइब करwhat के रखोगे तो मेरे आने वाली जो वीडियो की नोटिफेकेशन होती है वो आप तक पहुंच जाएगी तो छेली इसे जांगे मिलते ह